Puffy nipple, gynecomastia, male chest, chest में फैट, क्या इन अक्षरों से आपको कंफ्यूजन होता है? क्या आप जानना चाहते हैं कि इस इन सब में क्या फर्क है? देखते रहिए। मेरा नाम डॉक्टर अमित है, मैं एक Plastic Surgeon हूं। आप में से बहुत लोग मुझे जानते हैं, उन्होंने मुझे टीवी पे देखा है या यूट्यूब पे देखा है या मुझसे ट्रीटमेंट कराया है। इन 11 सालों में हमने 4000 से ज़्यादा हेयर ट्रांसप्लांट करे हैं और एटलीस्ट हज़ार के आ, से ज़्यादा हम लोगों ने और ऑपरेशंस करे हैं जैसे Gynecomastia. नाउ बहुत सारे लोग हमें मेल डालते हैं या व्हाट्सएप डालते हैं, कॉल करते हैं कि सर हमें Puffy Nipple है, कुछ लोग बोलते हैं हमें Chest Fat है, कुछ बोलते हैं हमें Gynecomastia है। तो इन सब में फ़र्क क्या है? Gynecomastia मतलब मेल चेस्ट यानी यानी आदमियों की छाती पे गांठ। अब एक्स्ट्रा फैट अगर है तो वो भी Gynecomastia होता है, फैट प्लस ग्लैंड अगर है तो वो भी Gynecomastia होता है। तो ये जो ग्लैंड है ये फीमेल्स में ब्रेस्ट फीडिंग के लिए बना था और हम मेल्स में क्योंकि जरूरत नहीं है तो छोटा सा रह जाता है जो डेवलपमेंट के टाइम पे हम हमारे अंदर आता है। तो अब Puffy Nipple एक अलग सिचुएशन, उसमें क्या होता है कि निपल की प्रोजेक्शन थोड़ी सी ज्यादा होती है और उसका ट्रीटमेंट बिल्कुल अलग है। लोकल एनेस्थीसिया में सुन करके 15 मिनट का ऑपरेशन होता है, उसके बाद आप अपना नॉर्मल एक्टिविटी उसी दिन कैरी आउट कर सकते हैं। जो फैट है या Gynecomastia सिचुएशन है, ये समझिए कि अगर हम 10 पेशेंट्स का ऑपरेशन करते हैं तो 8 या 8.5 लोगों में फैट के साथ साथ थोड़ा सा ग्लैंड जरूर निकलता है और आ, सिर्फ 1 या 1.5% लोग होते हैं जिनमें सिर्फ फैट होता है और ग्लैंड नहीं होता है। तो अगर आपको फैट है या आपको ग्लैंड है, आप मान के चलिए कि आपको Gynecomastia की प्रॉब्लम है। और एक चीज और आपको हैरान करेगी कि होम्योपैथी या आयुर्वेद की ट्रीटमेंट से इसका कोई इलाज होता नहीं है, ये सिर्फ ऑपरेशन से ही ठीक होता है, इसमें कोई भी दवाइयों का या टेस्ट का कोई रोल नहीं है। तो अपना समय ना खराब करें, अपने पैसे ना खराब करें। जो ट्रीटमेंट है एक अच्छा ट्रीटमेंट है सर्जरी का, 25 से 30 मिनट में प्रोसीजर हो जाता है और आप 2 दिन के बाद अपने सारी नॉर्मल एक्टिविटी कैरी आउट कर सकते हैं। अगर मुझसे बात करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप करें या कॉल करें double nine triple nine seven two nine four nine पे। और अगर आपको लगता है कि आपको इस प्रॉब्लम से है, आपको एम्बेरसमेंट होती है, तो ज़रूर मुझसे एक बार बात करके फिर अपना निर्णय लें।